हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। तो आज हम हिंदी के बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर कवि और उनकी रचनाओं के बारे में बात करेंगे। देखिए, रचनाओं के साथ साथ हम उनके जन्म स्थान के बारे में बात करेंगे और उनके लिए क्या खास है कि वो किस चीज़ के प्रवर्तक हैं या फिर इस तरीके की चीज़ों पर हम ध्यान देंगे, उनको कौन से पुरस्कार प्राप्त हैं। तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इसे लास्ट तक देखें। तो चलिए देखते हैं, क्योंकि यहाँ से आने वाले हर एग्जाम में दो या तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हमने टोटल Top 10 कवियों को चुना है जिनसे हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम, हम दस प्रसिद्ध कवियों के बारे में बात करेंगे, उनकी रचनाएं और उनके व्यक्तित्व के बारे में और उनका जन्म कहाँ हुआ है। तो चलिए, पहले जैसे हमारे सबसे पहले बात करते हैं जयशंकर प्रसाद के बारे में। तो जयशंकर प्रसाद के बारे में बात करते हैं तो इनका उपनाम क्या है? कलाधर। इनको कलाधर के नाम से जानते हैं। क्वेश्चन आ सकता है कि जयशंकर प्रसाद को किस नाम से जाना था? तो कलाधर। इनका जन्म कहाँ हुआ है? वाराणसी में। और इन्हें छायावाद का प्रवर्तक कहते हैं। क्वेश्चन कई बार आया हुआ है कि छायावाद के प्रवर्तक कौन है, तो कौन है? जयशंकर प्रसाद जी। तो हम देखेंगे कि जयशंकर प्रसाद कौन है, छायावाद के प्रवर्तक। इनकी रचनाएं देखते हैं। तो रचनाएं देखिए, जो हमने ये ब्लैक से हाईलाइट किया हुआ है वो बहुत ही प्रसिद्ध है, उनको जरूर आप लोग याद रखना। तो देखिए, झरना, आंसू, लहर, कामायनी, बहुत इंपॉर्टेंट कामायनी है, कामायनी याद रखेंगे। प्रेम पथिक, उर्वशी, कानन कुसुम, तो ये इनकी क्या है, रचनाएं हैं। देखिए, बहुत से लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि उर्वशी किसकी है, Ramdhari singh dinkar की। हाँ, ये भी बात सही है क्योंकि दिनकर को इसके लिए क्या मिला है, ज्ञानपीठ पुरस्कार। अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि उर्वशी के रचनाकार कौन है, वहाँ पे जयशंकर प्रसाद और क्या Ramdhari singh dinkar दोनों आते हैं, तो आपको दिनकर को टिक करना है, ना कि जयशंकर प्रसाद को, क्योंकि दिनकर को इसके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया जा चुका है, तो याद रखना। चलिए, वैसे वो क्वेश्चन क्या है, डाउट में जाएगा, उसको सभी को समान अंक मिलेंगे क्योंकि इसके लिए जयशंकर प्रसाद ने भी इसको लिखा है और Ramdhari singh dinkar ने भी। तो चलिए देखते हैं इनकी कहानियाँ कौन सी हैं। चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, राजश्री, ध्रुव स्वामिनी, एक घूंट और प्रायश्चित और जन्मेजय का नागयज्ञ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जन्मेजय का नागयज्ञ, इसे याद रखेंगे। और देखिए इनके उपन्यास कौन कौन से हैं, तो तितली, कंकाल और इरावती। देखिए पूछा था क्वेश्चन कि इनका कौन सा उपन्यास अधूरा है, तो कौन सा, इरावती, ये क्या है, अपूर्ण उपन्यास है, उसको हमने हाईलाइट कर रखा, तो याद रखेंगे इनके बारे में। देखिए इनकी कामायनी, स्कंदगुप्त, झरना और जन्मेजय का नागयज्ञ, ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी है, इनको ज़रूर याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट, हमारे दूसरे नंबर के कवि कौन से हैं उनके बारे में देखते हैं, Ramdhari singh dinkar. इनके बारे में देखते हैं कि इन, इनका क्या प्रसिद्ध है और इनकी रचनाएं कौन-कौन सी हैं। देखिए Ramdhari singh dinkar, इनके बारे में बात करते हैं तो इनका जन्म स्थान कहाँ हुआ था, बेगूसराय बिहार में।
बेगूसराय बिहार में इनका जन्म हुआ है। अब इनकी रचनाओं के बारे में बात करते हैं तो इनकी रचनाएं कौन कौन सी है? रश्मि रथी और उर्वशी। अभी हमने बात की थी उर्वशी जयशंकर प्रसाद की भी, मगर इनके बारे में बता रहे हैं। तो देखिए उर्वशी के लिए इसको हमने हाईलाइट इसलिए कर रखा क्योंकि इसके लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है। कब मिला है? उन्नीस सौ बहत्तर में। याद रखेंगे उन्नीस सौ बहत्तर में उर्वशी के लिए किन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिल चुका है, तो Ramdhari singh dinkar को। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ये हमेशा ये हमेशा ही पूछी जाती है। अगला है हुंकार, कुरुक्षेत्र, परशुराम की प्रतीक्षा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे इन्हीं की है। दिल्ली, हाहाकार, संस्कृत के चार अध्याय, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके लिए इन्हें क्या मिल चुका है? साहित्य अकादमी पुरस्कार। कब? उन्नीस सौ उनसठ में संस्कृत के चार अध्याय के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है, इसीलिए ये रचनाएं पूछे जाने की बहुत ही उम्मीद होती है। तो इसके रचनाकार कौन है? Ramdhari singh dinkar. अगला है धूप और धुआं, रश्मि लोक, हारे को हरिनाम, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि हारे को हरिनाम किसकी रचना है, तो जयशंकर सॉरी Ramdhari singh dinkar की। अगला है रेणुका, सीपी और शंख, नीम के पत्ते, आत्मा की आंखें, तो ये इनकी क्या है? रचनाएं हैं। बात कर लेते हैं इनके निबंध की, तो निबंध अर्धनारीश्वर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, और रेती के फूल, ये दोनों याद रखेंगे। अगला है विवाह की मुसीबतें और भारतीय एकता। तो इनके बारे में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी चीज़ें हैं वो हम बता दे रहे हैं कि इनका सबसे पहले जन्मस्थान आपको याद रखना है और उर्वशी के लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है और संस्कृत के चार अध्याय के लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार कब दिया गया? उन्नीस सौ उनसठ में। और अर्धनारीश्वर इनकी रचना है, ये चीज़ इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला देखते हैं महादेवी वर्मा को, ये भी हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट कवित्री हैं, तो याद रखेंगे ये छायावाद की प्रमुख कवित्री हैं, एकमात्र कवित्री थी जो कि फेमस थी। तो इन्हें क्या बोलते हैं? आधुनिक युग की मीरा। अगर पूछा जाए कि महादेवी वर्मा को किस नाम से जानते हैं तो आधुनिक युग की मीरा के नाम से। इनका जन्म फर्रुखाबाद में, यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है जेल फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में कि महादेवी वर्मा का जन्म कहाँ हुआ, तो फर्रुखाबाद में बताएंगे। देखिए ये छायावादी क्या थी? कवित्री थी। बात कर लेते हैं इनको पद्म विभूषण दिया गया, कब दिया गया? उन्नीस सौ अट्ठासी में इन्हें पद्म विभूषण से नवाजा गया है। और इनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं देती है, देखिए याम, इनकी रचना कौन सी है? यामा। इसके लिए इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अभी तक हम दो ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में पढ़ चुके हैं, एक Ramdhari singh dinkar को उर्वशी के लिए और दूसरा यामा महादेवी वर्मा के लिए। और इनकी जो रचनाएं हैं अतीत के चलचित्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये तो याद ही रखेंगे, यामा याद रखेंगे। इनकी जो भी रचनाएं हैं सभी रचनाएं इंपॉर्टेंट है। गिल्लू, दीप शिखा बहुत बार पूछा गया, नीरजा, रश्मि, निहार और सांध गीत, ये इनकी रचनाएं हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, इनको जरूर याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं सुमित्रानंदन पंत जी को, इनके बारे में देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी हैं।
तो देखते हैं सुमित्रानंदन पंत, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो जन्म कहाँ हुआ? कौसानी बागेश्वरी, बागेश्वर कहाँ पर पड़ता है? यूके, उत्तराखंड। इनको पद्म विभूषण कब दिया गया? उन्नीस सौ इकसठ में। इनकी रचनाओं की बात करते हैं तो देखिए वीणा, पल्लव बहुत इंपॉर्टेंट है, गुंजन, युगपथ, तारापथ, युगवाणी, स्वच्छंद, मानसी, युगांत और चिदम्बरा। ये देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चिदम्बरा, इसके लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया उन्नीस सौ अड़सठ में। याद रखेंगे चिदम्बरा क्या है, ये तीसरा ज्ञानपीठ पुरस्कार हम, हम पढ़ रहे हैं चिदम्बरा। ठीक, अगला है ग्रंथि, ग्राम्या, स्वर्ण किरण, उत्तरा, पतझड़, कला और बूढ़ा चांद। इसको जरूर याद रखना, कला और बूढ़ा चांद बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये हमारे लिए, कि इसके लिए क्योंकि साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल गया। ठीक, देखिए जिस भी रचना को कोई पुरस्कार दिया था वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है परीक्षा की दृष्टि से, तो याद रखेंगे चिदम्बरा के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार, बूढ़ा कला और बूढ़े चांद के लिए कौन सा साहित्य अकादमी पुरस्कार, और लोकायतन बहुत इंपॉर्टेंट, लोकायतन के लिए कौन सी पुरस्कार दिया गया इनको? सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। और इनका नाटक याद रखना, ज्योत्सना इनका नाटक है। तो ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इन्हें बहुत सारे अवार्ड मिले हैं। उन्नीस सौ इकसठ में पद्म भूषण भी दिया गया था। चलिए नेक्स्ट होते हैं जो पांचवें नंबर के कवि। देखिए इनको क्या बोलते हैं? मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त जी। देखिए इनको हम राष्ट्र कवि के नाम से जानते हैं। तो क्वेश्चन आएगा कि प्रथम राष्ट्र कवि कौन है या फिर राष्ट्र कवि के नाम से किन्हें जाना जाता था, तो मैथिली शरण गुप्त को। इनका जन्म कहाँ हुआ था? झांसी। कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। पद्म विभूषण उन्नीस सौ चौवन में दिया गया। इनकी रचनाओं के बारे में बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। भारत भारती पहली इंपॉर्टेंट रचना याद रखेंगे। पंचवटी, साकेत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यशोधरा, रंग में भंग, हिंदू, जयद्रथ वध, ये बहुत बार पूछा भी जा चुका है। नहुस ये भी पूछा जा चुका है। द्वापर, किसान, चंद्रहास, झनकार और जय भारत। तो हम याद रखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट रचना कौन सी? साकेत, भारत भारती, जयद्रथ वध, ये तीन रचनाएं तो जरूर ही याद रखेंगे। और नहुस। बात करते हैं इनकी अनुदित काव्य कौन से है, तो प्लासी का युद्ध और मेघनाथ। चलिए अगले अगले देखते हैं Bhartendu harishchandra जी को, जिन्हें क्या कहते हैं आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक या पिता। तो ये, ये, ये भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो Bhartendu harishchandra का जन्म कहाँ हुआ था? वाराणसी में। और इन, इन्हें क्या कहते हैं? तो आधुनिक हिंदी साहित्य के जनक, फादर ऑफ मॉडर्न हिंदी। चलिए नाटक देखते हैं इनकी कौन कौन सी नाटक थी। वैदिकी हिंसा हिंसा ना भवती बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि वैदिकी हिंसा हिंसा ना भवत। भारत दुर्दशा वेरी इंपॉर्टेंट। सत्य हरिश्चंद्र, कर्पूर मंजरी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और भारत जननी, श्री चंद्रावली, नील देवी, अंधेर नगरी, सती प्रताप, मुद्रा राक्षस और दुर्लभ बंधु बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं इनकी। तो इनमें से हम वैदेही हिंसा हिंसा न भवत और भारत दुर्दशा, नील देवी, भारत जननी, अंधेर नगरी, कर्पूर मंजरी, इनको हम जरूर याद रखेंगे। चलिए निबंध के बारे में देखते हैं। तो निबंध क्या है? कालचक्र, कश्मीर कुसुम, संगीत सार, हिंदी भाषा बादशाह दर्पण और पांचवा पैगंबर सूर्योदय। तो इनको हम याद रख लेंगे, पांचवा पैगंबर और कुसुम, कश्मीर कुसुम को। इनकी काव्य कृतियाँ कौन कौन सी हैं? प्रेम मालिका, प्रेम माधुरी, प्रेम तरंग, प्रेम प्रलाप, प्रेम फुलवारी, दशरथ विलाप, रत्नावली। देखिए रत्नावली कई लोगों ने लिखी है, हर्षवर्धन ने भी लिखी है। कृष्ण चरित्र, होली, बंदर सभा, बकरी विलाप, दान लीला और फूलों का गुच्छा। तो देखिए बकरी विलाप, बंदर सभा ये भी पूछी जा चुकी हैं रचनाएं, तो इनको भी हम याद कर लेंगे। और ये इनका यात्रा वृत्तांत जरूर याद रखेंगे, कौन सी है? सरयू पार की यात्रा। सरयू पार की यात्रा इनकी बहुत ही फेमस यात्रा वृत्तांत है। और इनके उपन्यास देखते हैं, पूर्ण प्रकाश या चंद्रप्रभा इनके उपन्यास हैं। और इनके द्वारा प्रकाशित जो पत्रिकाएं हैं, कवि वचन सुधा और हरिश्चंद्र चंद्रिका, वेरी इंपॉर्टेंट हैं, याद रखेंगे। इनकी जो पत्रिकाएं हैं उसका नाम क्या है? कवि वचन सुधा और हरिश्चंद्र चंद्रिका। चलिए अगले जो राइटर हैं उनके बारे में देखते हैं। Dharmaveer bharti बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनकी रचनाएं बहुत बार पूछी जा चुकी हैं। अभी हाल ही में यूपी टेट में भी इनकी कनुप्रिया रचना पूछी गई, तो देखिए कनुप्रिया रचना ये जो छः तारीख को आप इसका यूपी टेट का पेपर हुआ था तो इनके बारे में पूछा गया था, तो ये हमारे लिए उपयोगी हैं। बात करते हैं इनका जन्म तो प्रयागराज में हुआ है। पद्मश्री अवार्ड इनको उन्नीस सौ बहत्तर में दिया जा चुका है। इनकी कहानी देख लेते हैं, तो कहानी कौन कौन सी है? मुर्दों के गांव, स्वर्ग और पृथ्वी, चांद और टूटे हुए लोग, सांस की कलम से, बंद गली का आखिरी मकान, अनकही, नदी प्यासी थी, नील झील, मानव मूल्य और साहित्य, ऑस्कर वाइल्ड की कहानियाँ, और इनकी जो सबसे महत्वपूर्ण रचना है ठंडा लोहा और कनुप्रिया, सात गीत याद कर लेना। तो देखिए ये जो कनुप्रिया है ये यूपी टेट में पूछा गया क्वेश्चन है इसी साल। तो चलिए अगला, अगले टॉपिक देखते हैं, अगले कवि के बारे में, आठवें नंबर के। अभी इनके कुछ और हैं, तो देखिए ये सपना अभी भी, ये भी इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है क्योंकि इसके लिए इन्हें व्यास सम्मान दिया गया। अंधा युग ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Dharmaveer bharti के गुनाहों के देवता बहुत इंपॉर्टेंट, सूरज का सातवां घोड़ा उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। ग्यारह सपनों का देश और ठेले पर हिमालय ये वेरी इंपॉर्टेंट है। पश्यंती और इनका जो नाटक है अंधा युग बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको याद ही रख लेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे जा चुके हैं। गुनाहों के देवता, सूरज का सातवां घोड़ा और ठेले पर हिमालय और अंधा युग ये वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए सपना अभी भी इसके लिए इन्हें व्यास सम्मान दिया गया, इसको तो याद ही रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं अगले कवि के बारे में। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इनका जन्म मेदिनीपुर, जहाँ कहाँ पड़ता है ये, पश्चिम बंगाल में। इनकी काव्य संग्रह देख लेते हैं। अनामिका वेरी इंपॉर्टेंट है। परिमल, गीत का सरोज स्मृति, इनकी लड़की जब मृत्यु जाती है उसके ऊपर बनाते हैं। और ये तुलसीदास, ये देखिए तुलसीदास तो वेरी इंपॉर्टेंट है, जिसको इसको बहुत ही ज़्यादा हाईलाइट कर लीजिएगा क्योंकि ये देखिए ये इस बार भी यूपी टेट में पूछा गया, अभी छः तारीख को जो पेपर हुआ था उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया और पिछली बार भी यही सेम रचना यूपी टेट में पूछा गया था। तो ये आप याद रखोगे तुलसीदास किसकी रचना है, तो किसके, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की। कुकुरमुत्ता वेरी इंपॉर्टेंट, अड़िमा, बेला, नए पत्ते, अर्चना, आराधना, अपरा।
अब इनके हम उपन्यास देखते हैं तो उपन्यास देख लेते हैं अप्सरा, अलका, प्रभावती, कुल्लू भाट, काले कारनामे, ये भी याद रखें, आराधना। इनकी कहानी जो है लिली, सखी, चतुरी चमार, याद रखें चतुरी चमार इनकी इनकी जो कहानी है। और देवी बहुत इंपॉर्टेंट है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, इनकी जो तुलसी तुलसीदास है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कुकुरमुत्ता, अनामिका, परमिल, ठीक, तो इनको हम याद रखेंगे। चलिए अगले हैं हमारे नौवें नंबर के कवि जो कि कौन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। इनका जन्म कहाँ हुआ, बलिया यूपी में पड़ता है, जो यूपी का कौन सा जिला है ये, सबसे पूर्वी जिला जो कि बिहार से लगता है। चलिए अब देखते हैं निबंध इनके, तो अशोक के फूल वेरी इंपॉर्टेंट, कुटज बहुत इंपॉर्टेंट है, आलोक पर्व, ये तीनों तो आपको याद ही रखना है। उसके बाद जब बात करते हैं उपन्यास की, तो बाण भट्ट की आत्मकथा पूछा जा चुका है, पुनर्नवा और अनामदास का पोता वेरी इंपॉर्टेंट, ये चारों तो आपको याद ही रखने हैं जो हमने हाईलाइट कर रखे हैं। इनकी आलोचना या साहित्य इतिहास इतिहास देख सकते हैं तो सूर साहित्य इनकी क्या है, इतिहास है, नाथ संप्रदाय, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य का उद्गम एवं विकास। चलिए टेंथ नंबर देखते हैं और लास्ट देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रेमचंद्र जी, Munshi premchandra, इनको हम किसके नाम से, इनका देखिए रियल नेम क्या है, धनपत राय श्रीवास्तव इनका रियल नेम है, इनको Munshi premchandra के नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं इनका जन्म कहाँ हुआ था, वाराणसी में हुआ। इन्हें और किस किस नाम से जानते हैं, तो इन्हें मुंशी के नाम से जानते हैं, नवाब राय के नाम से जानते हैं, उपन्यास सम्राट के नाम से जानते हैं, भारत का मैक्सिम गोर्की के नाम से जानते हैं। भारत का मैक्सिम गोर्की, ये नाम याद रखेंगे क्योंकि पूछा जा जा सकता है कि किसका नाम है, तो Munshi premchandra का। आगे देखते हैं इनके उपन्यास कौन कौन से हैं, तो गोदान, गबन, रंगभूमि, निर्मला, प्रेमाश्रय, सेवा सदन, कायाकल्प, प्रेमा, वरदान, बहुत इंपॉर्टेंट है इनकी रचनाएं ये। अगली बात कर लेते हैं, देखिए रूठी रानी, ये एकमात्र ऐतिहासिक उपन्यास है, याद रखेंगे इनकी एकमात्र ऐतिहासिक उपन्यास कौन सी है, रूठी रानी। अगला मंगलसूत्र, ये क्या है, अंतिम और अपूर्ण है, मतलब ये तो सबसे लास्ट वाली रचना है और ये अपूर्ण रह गई, अधूरी रह गई थी। ये बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि सेजे वतन क्या है, तो देखिए इसे अंग्रेजों द्वारा जब्त कर लिया कर लिया गया था, तो इसे अंग्रेजों ने जब्त कर लिया था, कौन किसे, सेजे वतन इनकी रचना थी, इसको जब्त कर लिया गया था। इनकी कहानी की बात करते हैं तो कौन कौन से हैं, नमक का दरोगा, लाल फीता, नवजीवन, बड़े घर की बेटी, सप्त सरोज, प्रेम पचीसी, प्रेम प्रसून, प्रेम तीर्थ, प्रेम प्रतिज्ञा, प्रेरणा, सप्त सुमन, शतरंज के खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, पंच परमेश्वर वेरी इंपॉर्टेंट, दुर्गा का मंदिर, बूढ़ी काकी इंपॉर्टेंट है, सवा सेर गेहूं और माता का हृदय। इसके साथ ही साथ आगे देखते हैं ठाकुर का कुआं, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ठाकुर का कुआं, इस्तीफा, सुजान भगत, बेटों वाली विधवा, पूस की रात वेरी इंपॉर्टेंट है, नशा, कफन, ईदगाह, प्रेम प्रमोद, बड़े भाई साहब, होली का उपहार और आत्माराम। तो ये थे हमारे Munshi premchandra ji. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट करके हमें बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, क्योंकि और हम इस इसी तरीके के वीडियो आप तक पहुंचाते रहेंगे। Thank you, धन्यवाद।